हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम आपको बताएंगे श्रीलंका और इंडिया के बीच होने वाले पहले टी ट्वेंटी मुकाबले के बारे में, जो कि वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में खेला जाने वाला है। यह मुकाबला जो है शाम को सात बजकर जीरो जीरो मिनट पर आरंभ होने वाला है। यह मुकाबला बहुत ही बेहतरीन होने वाला है, क्योंकि दोनों टीमों में बेहतरीन बल्लेबाजी और गेंदबाजी के साथ साथ बेहतरीन ऑलराउंडर शामिल हैं। एक तरफ आपको देखने को मिलेंगे तो कप्तान हार्दिक पांड्या, जो कि ऑलराउंडर भी हैं, और दूसरी तरफ ऑलराउंडर कैप्टन देखने को मिलेंगे दसुन सनाका। तो दोनों तरफ बेहतरीन ऑलराउंडर कैप्टन को जो है कप्तानी दी गई है। एक तरफ तो आपको देखने को मिलेंगे पथुम निशंका, जो कि बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं, हमने देखा है, और वहीं दूसरी तरफ आपको देखने को मिलेंगे शुभमन गिल का बेहतरीन क्लास, जो कि बेहतरीन बल्लेबाजी करते हैं और जो है उनका शॉट बहुत ही बेहतरीन रहता है। एक तरफ आपको मिलेंगे डबल सेंचुरी लगाने वाले ईशान किशन, तो दूसरी तरफ आपको देखने को मिलेंगे कुशाल मेंडिस, जो कि दोनों ही बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं। और ईशान किशन ने अभी हाल ही में जो है बांग्लादेश के खिलाफ तीसरे ओडीआई मुकाबले में दोहरा शतक जड़ा था, जो कि फास्टेस्ट दोहरा शतक भी रहा है पूरे वनडे क्रिकेट के इतिहास का। तो दोनों तरफ बेहतरीन बल्लेबाजी और बेहतरीन ऑलराउंडर के साथ साथ बेहतरीन गेंदबाजी आक्रमण भी आपको देखने को मिलेगा। एक तरफ आपको स्पिन गेंदबाजी की जिम्मेदारी संभालते हुए दिखेंगे यजुवेंद्र चहल, तो दूसरी तरफ आपको देखने को मिलेंगे वानिंदु हसरंगा, जो कि लेग ब्रेक स्पिनर दोनों टीमों में बेहतरीन रहने वाले हैं। एक तरफ आपको फास्टेस्ट गेंदबाज देखने को मिलेंगे उमरान मलिक, तो दूसरी तरफ आपको देखने को मिलेंगे लाहिरू कुमारा, जो कि बेहतरीन गेंदबाजी करते आए हैं। हमने देखा है श्रीलंका प्रीमियर लीग में कि बेहतरीन गेंदबाजी की थी लाहिरू कुमारा ने। तो दोनों तरफ बेहतरीन खिलाड़ी देखने को मिलेंगे इस मुकाबले के अंदर। चलिए अब हम आपको बताएंगे venue stats, player stats, expected playing eleven और Dream 11 टीम के बारे में। दोनों टीमों के बीच यह मुकाबला जो है वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में खेला जाने वाला, जो कि बेहतरीन मुकाबला होने वाला है। अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि क्रिकेट से जुड़ी कोई भी अपडेट यहाँ पर आते ही मिल जाएंगी। हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया गया है, तो वहाँ से आप जाकर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए अब हम पिच रिपोर्ट के बारे में जानकारी लेते हैं। तो यह पिच जो है, इस पिच पर आखिरी मुकाबला सनराइजर्स हैदराबाद और पंजाब किंग्स के बीच में 22 मई 2022 को खेला गया था, जो कि आईपीएल का मुकाबला था। यहाँ की बाउंड्रीज जो होती हैं वह काफ़ी जो 60 से पैंसठ मीटर की बाउंड्रीज होती हैं, तो यहाँ पर जो है बैट्समैन को काफ़ी मदद मिलती है और यहाँ पर बड़े-बड़े स्कोर्स देखने को मिलते हैं। हालांकि देखने को मिलेंगे लेकिन पिछले कुछ मुकाबले में हमने देखा है कि फर्स्ट इनिंग्स में सात से आठ विकेट आसानी से गिर जाते हैं इस पिच पर, तो बहुत ही मुकाबला बेहतरीन होने वाला है। Pitch will be helpful to batsman important role hits sixes in small boundaries. तो स्मॉल बाउंड्रीज होने की वजह से यहाँ पर छक्के चौके की बारिश होती है। देखते हैं क्या होता है। फर्स्ट इनिंग का रन्स पर ओवर जो होता है 8.43 के औसत से बनते हैं, वहीं सेकेंड इनिंग में 8.59 के औसत से रन बनते नजर आते हैं। तो यहाँ पर सेकेंड इनिंग में जो है बैटिंग करना थोड़ा आसान होता है फर्स्ट इनिंग की अपेक्षा, तो बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। यहाँ पर फर्स्ट इनिंग का स्कोर देख लेते हैं। तो फर्स्ट इनिंग में एक सौ सत्तावन रन आठ विकेट के नुकसान पर, जो कि लास्ट मुकाबले में सनराइजर्स हैदराबाद ने बनाया था, पंजाब के किंग्स ने उसे चेस कर लिया था मात्र पंद्रह ओवर्स की बल्लेबाजी में। वहीं एक सौ उनसठ रन सात विकेट के नुकसान पर बने थे, एक सौ साठ रन बनाकर टीम ने चेस कर लिया था। एक सौ अड़सठ रन बने थे, एक सौ सत्तर रन बनाकर अठारह दशमलव पाँच ओवर्स में चेस कर लिया गया था। तो मतलब कि यहाँ पर चेस करना काफ़ी आसान होता है। एक सौ तिरानवे रन छः विकेट के नुकसान पर टीम ने बनाए थे, वहीं एक सौ नब्बे रन सात विकेट के नुकसान पर दूसरी टीम ने बनाए, जो कि मात्र तीन रनों से यह मुकाबला गंवा दी। तो यहाँ पर जो है काफ़ी रन बनते नजर आते हैं। हमने देखा सेकंड इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम ने काफ़ी मुकाबले जीते हैं, मतलब पिछले चार मुकाबलों को देखा जाए तो तीन मुकाबले सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने जीते हैं। और लास्ट मुकाबला भी जो हुआ था उस मुकाबले में देखिए मात्र तीन रनों से मुकाबला हारी थी टीम ने। इस पिच पर इंडिया ने टोटल चार मुकाबले खेले हैं और दो मुकाबले जीते हैं और दो में से हार का सामना करना पड़ा है। वहीं श्रीलंका ने इस पिच पर एक मुकाबला खेला है, वह भी मुकाबला हार गई है। इस पिच पर बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने पिछले तीस मुकाबलों में से मात्र दस मुकाबले जीती है और बीस मुकाबले में उसे हार का सामना करना पड़ा है। तो यहाँ पर बैटिंग सेकंड करने वाली टीम को काफ़ी मदद मिलती है, जैसा कि हमने आपको बताया है। यहाँ पर बहुत ही बेहतरीन रहने वाला है यह मुकाबला। लास्ट मुकाबले के अंदर देख लेते हैं क्या क्या हुआ था। तो लास्ट मुकाबले में सात विकेट तो पेसर ने लिए थे, वहीं पाँच विकेट स्पिनर्स को मिले थे। यहाँ पर पेसर और स्पिनर्स का बहुत ही महत्वपूर्ण रोल रहता है, क्योंकि सेकंड इनिंग में विकेट कम गिरते हैं, वहीं फर्स्ट इनिंग में काफ़ी विकेट देखने को मिलते हैं। हमने देखिए पिछले 25 मुकाबलों में देख लेते हैं क्या हुआ था। तो पिछले 25 मुकाबले में एक सौ पचासी विकेट तो पेसर ने लिए हैं, जिसमें फर्स्ट इनिंग्स में 101 विकेट, वहीं सेकेंड इनिंग में चौरासी विकेट पेसर ने निकाले हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट इनिंग में पेसर को काफ़ी मदद मिलती है और जो है अधिक विकेट निकाल कर ले जाते हैं तेज गेंदबाज। वहीं स्पिनर्स का रोल देख लेते हैं, पिछले 25 मुकाबले में तिरासी विकेट लिए हैं, फर्स्ट इनिंग्स में 36 विकेट लिए हैं स्पिनर्स ने, वहीं सेकेंड इनिंग में सैंतालीस विकेट जो है स्पिनर्स ने निकाले हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट इनिंग में तेज गेंदबाजों को काफ़ी मदद मिलती है, वहीं सेकेंड इनिंग में जो है स्पिनर्स को काफ़ी मदद मिलती है इस पिच पर। वानखेड़े का जो है बेहतरीन पिच रहा है, तो इस वजह से जो है यहाँ पर काफ़ी मदद मिलती है बैट्समैन को भी और तेज गेंदबाज और स्पिनर्स को भी काफ़ी मदद मिलती है इस चलिए अब टीम न्यूज़ की तरफ जान लेते हैं क्या क्या न्यूज़ रहने वाली है दोनों टीमों की। तो इंडिया की तरफ से न्यूज़ यह है कि रोहित शर्मा, विराट कोहली, के एल राहुल को जो है आराम दिया गया है इस सीरीज के लिए। वहीं ऋषभ पंत जो कि एक्सीडेंट हो गया था उनका, वह पूरे आईपीएल से भी बाहर हो चुके हैं और वह जो है आईपीएल नहीं खेलने वाले हैं इस सीजन का। शिवम मावी, मुकेश कुमार को मेडन कॉलअप के लिए बुलाया गया है, तो हो सकता है कि ये दोनों खिलाड़ी डेब्यू करते नजर आएं इस सीरीज के अंदर। वहीं श्रीलंका की तरफ से न्यूज ये है कि चमिका करुणारत्ने को फिर से जो है टी ट्वेंटी स्क्वाड में शामिल कर लिया गया है, क्योंकि इन्होंने देखा है संका, लंका प्रीमियर लीग में जो है बेहतरीन गेंदबाजी और बल्लेबाजी भी की थी, तो इसलिए इनको जो है टीम में शामिल किया गया है। सदीरा समर विक्रमा जो कि बेहतरीन बल्लेबाजी की थे, इन्होंने विकेट कीपिंग की जिम्मेदारी संभालते हुए इनको जो है लंका प्रीमियर लीग में बेहतरीन प्रदर्शन का इनाम मिला है और इनको जो है टीम में शामिल किया गया है, तो ये बहुत ही बेहतरीन रहने वाला है। चलिए अब जान लेते हैं दोनों टीमों के हेड टू हेड स्टैट्स क्या रहे हैं। तो दोनों टीमों ने टोटल 27 मुकाबले खेले हैं। इंडिया ने दस सत्रह मुकाबले जीते हैं, वहीं श्रीलंका ने 8 मुकाबले जीते हैं और एक का नतीजा नहीं निकला है। तो यहाँ पर काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाला है, क्योंकि इंडिया का पलड़ा काफ़ी भारी नज़र आ रहा है श्रीलंका की अपेक्षा। श्रीलंका ने मात्र 8 मुकाबले जीते हैं, जस्ट डबल मुकाबले जीती है इंडिया टीम ने और दो का रिजल्ट नहीं निकल पाया है। यहाँ पर एक ही लिखा गया है, तो इसको दो आप बना सकते हैं, इसको दो बना लीजिए। यहाँ पर थोड़ी मिस, मिस प्रिंटिंग हो गई है। चलिए अब जान लेते हैं इंडिया के एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन क्या रहने वाली है। तो इंडिया की तरफ से जो है क्या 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 एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन रहने वाली है। इंडिया की तरफ से जो है ईशान किशन ओपन करने आएंगे ऋतुराज गायकवाड़ के साथ में। एक चेंज हो सकता है कि ऋतुराज गायकवाड़ और शुभमन गिल में से किसी एक प्लेयर को मौका दिया जा सकता है। हो सकता है कि दोनों प्लेयर खेलते नजर आए। अगर दोनों प्लेयर खेलते हैं तो सूर्य कुमार यादव नंबर फोर पर बैटिंग करते नजर आएंगे। वहीं अगर नहीं खेलते हैं तो नंबर तीन पर बैटिंग करते नजर आएंगे सूर्य कुमार यादव। और एक एक्स्ट्रा गेंदबाज आपको देखने को मिल सकते हैं दीपक हुड्डा, जो कि बेहतरीन बल्लेबाज ऑलराउंड बल्लेबाजी ऑलराउंडर हैं, उनको टीम में शामिल किया जा सकता है। देखते हैं क्या होता है। ईशान किशन, ऋतुराज गायकवाड़, शुभमन गिल बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं। सूर्य कुमार यादव मिस्टर 360 भारत, भारत की तरफ से इनको जाना जाने लगा है और ये बेहतरीन बल्लेबाजी की थी। पूरे वर्ल्ड कप में सबसे बेहतरीन खिलाड़ी जो कि प्रदर्शन किया था भारत की तरफ से सूर्य कुमार यादव रहे थे। विराट कोहली जो कि इस मुकाबले को नहीं खेलने वाले हैं, इस पूरी सीरीज से बाहर हैं। संजू सैमसन, इनको जो है निरंतरता नहीं रही है, इनको टीम में लगातार फेरबदल करके इनको बाहर बिठाया जाता है, इनको मौका बहुत ही कम मिलता है, फिर भी ये अपनी प्रतिभा को दिखाते नजर आते हैं, हर मुकाबले में अच्छी बल्लेबाजी करते हैं। हार्दिक पांड्या बेहतरीन ऑलराउंडर, कैप्टन भी हैं इस टीम के।
वाशिंगटन सुंदर, हर्षल पटेल को टीम में फिर से शामिल किया गया है, जो कि चोट से बाहर रह, चल रहे थे। वो यजुवेंद्र चहल फिर से जो है खेलते नजर आने वाले हैं। उमरान मलिक पेस मशीन, उमरान मलिक बेहतरीन गेंदबाजी, इनका यार्कर अगर सही ठिकाने पर पड़ता है तो कोई भी खिलाड़ी झेल नहीं पाता है, क्योंकि इतनी तेज होती है इनकी गेंदें कि संभलना मुश्किल हो जाता है। एक सौ पचास पचपन की रफ्तार से ये गेंदबाजी करते हैं, तो इस वजह से जो है काफ़ी दिक्कतें होती हैं सामने वाले बैट्समैन को इनकी गेंदबाजी खेलने में। अर्शदीप सिंह बेहतरीन खिलाड़ी जो कि रहे हैं, जब से इन्होंने डेब्यू किया है बेहतरीन प्रदर्शन किया है, लगातार मुकाबलों में विकेट निकालते नजर आते हैं ये, और हर मुकाबले में दो से तीन विकेट निकालकर भारतीय टीम को देते हैं, जिसकी वजह से भारत को मुकाबले जीतने में आसानी होती है। चलिए अब जान लेते हैं स्टार्टिंग ओवर्स और डेथ ओवर्स की गेंदबाजी कौन कौन से गेंदबाज करते नजर आएंगे, बेंच प्लेयर क्या रहने वाले हैं। तो बेंच प्लेयर भारत की तरफ से मुकेश कुमार, राहुल त्रिपाठी, दीपक हुड्डा, अक्षर पटेल और शिवम मावी बेंच प्लेयर रहने वाले हैं। स्टार्टिंग ओवर्स वाशिंगटन सुंदर, अर्शदीप सिंह, उमरान मलिक गेंदबाजी करते नजर आएंगे। वहीं डेथ ओवर्स की गेंदबाजी में हर्षल पटेल, उमरान मलिक और अर्शदीप सिंह गेंदबाजी करते नजर आने वाले हैं। चलिए अब जान लेते हैं श्रीलंका के एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो श्रीलंका की तरफ से प्रथम निशंका ओपन करने आएंगे कुशाल मेंडिस के साथ में, जो कि विकेट कीपिंग की जिम्मेदारी संभाल रहे हैं। उसके बाद वन डाउन बैटिंग करने आएंगे धनंजय डिसिल्वा, जो कि राइट हैंडेड बैटर और राइट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी भी करते हैं, तो ये बैटिंग करने आएंगे वन डाउन, जो कि बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं। अब इसका फर्नांडो, इनका जवाब नहीं, ये तो गजब के खिलाड़ी हैं और ये महेला जयवर्धने की याद दिलाते हैं आप लोगों को। ये बेहतरीन इनका जो है बैटिंग स्ट्रोक बेहतरीन रहता है। Bhanuka Rajapaksa big hitting machine, Dasun Shanaka कप्तान, वानिंदु हसरंगा, इनका लेग ब्रेक स्पिन जो है झेलना काफ़ी बड़ा हो सकता है। हो सकता है कि ये जो है अधिक से अधिक विकेट निकाल कर ले जाएं और भारतीय टीम को बैकफुट पर लाने में इनका महत्वपूर्ण रोल हो सकता है। चमिका करुणारत्ने बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं। महेश तीक्षणा, दिलशान मधुशंका और लाहिरू कुमारा ये एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन रहने वाले हैं श्रीलंका की तरफ से। चलिए अब जान लेते हैं स्टार्टिंग ओवर्स और डेथ ओवर्स की गेंदबाजी कौन कौन से गेंदबाज करते नजर आएंगे, बेंच प्लेयर क्या है। तो इनकी तरफ से बेंच प्लेयर कसुन रजिता, ये लाहिरू कुमारा की जगह पर खेलते नजर आ सकते हैं। प्रमोद मधुसन, असेन भंडारा, सदीरा समर विक्रमा, हो सकता है कि इनको मौका मिल जाए। चरित असलंका, दुनित वेलालागे, ये खिलाड़ी जो है दुनित वेलालागे और असेन भंडारा, इनको लंका प्रीमियर लीग में बेहतरीन प्रदर्शन करने के कारण जो है टीम में शामिल किया गया है और बेहतरीन खिलाड़ी भी हैं ये। Nuwan Thushara right arm fast medium गेंदबाज। स्टार्टिंग ओवर्स गेंदबाजी मधुशंका, महेश तीक्षणा और लाहिरू कुमारा गेंदबाजी करते नजर आएंगे और चमिका करुणारत्ने भी गेंदबाजी कर सकते हैं एक से दो ओवर। डेथ ओवर्स की गेंदबाजी मधुशंका, कुमारा और चमिका करुणारत्ने गेंदबाजी करते नजर आ सकते हैं। हो सकता है कि डेथ ओवर्स में एक ओवर की गेंदबाजी जो है अपने बेहतरीन गेंदबाज वानिंदु हसरंगा को बचा करके रख करके वो गेंदबाजी कर सकते हैं एक ओवर की। चलिए अब जान लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण प्लेयर जो कि इस मुकाबले में खेलते नजर आने वाले हैं, उनके स्टैट्स क्या रहे हैं शुरुआती में और रिसेंट फॉर्म उनका क्या रहा है, उनके बारे में हम आपको बताते हैं। मुकाबले के अंदर सूर्य कुमार यादव जो कि इंडिया के बेहतरीन खिलाड़ी हैं, पिछले 10 मुकाबलों में 432 रन इन्होंने बनाया है और इनका स्ट्राइक रेट देखिए, बैटिंग एवरेज तो इकसठ का रहा है, स्ट्राइक रेट 200 का, मतलब कि 10 मुकाबलों में 432 रन। और ये एकमात्र खिलाड़ी हैं जो कि एक कैलेंडर ईयर में 1000 से अधिक रन इन्होंने बनाए हैं टी ट्वेंटी कैरियर में। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। फास्टेस्ट 1000 रन इन्होंने बनाए हैं। 41 मुकाबलों के अंदर 1000 रन इन्होंने बनाए हैं टी ट्वेंटी कैरियर में अपने, और ये जब से टीम में शामिल किए गए हैं तब से लगातार अच्छी बल्लेबाजी करते नजर आते हैं। पथुम निशंका 9 मुकाबले 277, इनका भी बैटिंग एवरेज देखिए 34 का रहा है और 108 का स्ट्राइक रेट रहा है। तो ये भी बेहतरीन खिलाड़ी हैं श्रीलंका के ओपनर बैट्समैन और ये काफ़ी प्रतिभाशाली खिलाड़ी नजर आते हैं। तो ये जो है तिलक रत्ने दिलशान की याद दिलाते हैं हमको, क्योंकि वो भी जो है बेस्ट बैटिंग करते थे और लगातार अच्छा प्रदर्शन करके जाते थे। ये बेहतरीन फॉर्म में भी चल रहे हैं। वहीं कप्तान हार्दिक पांड्या 8 मुकाबले 171 रन, 28 का बैटिंग एवरेज, 133 का स्ट्राइक रेट। स्ट्राइक रेट तो इनका 133 का है, लेकिन बैटिंग एवरेज थोड़ा डाउन रह रहा है। पिछले कुछ मुकाबले के अंदर इन्होंने जो है इनकी बैटिंग ना आने के कारण इनका जो है बैटिंग एवरेज थोड़ा ख़राब हो गया है, क्योंकि अगर बैटिंग नहीं आती है तो आपको मैच तो शामिल कर लिया जाता है, लेकिन रन बनाने ना बनाने की वजह से जो है शामिल नहीं होता है। कुशाल मेंडिस लगातार बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए 10 मुकाबले 223 रन, 24 का बैटिंग एवरेज, 141 का स्ट्राइक रेट। इनका प्रदर्शन निरंतरता नहीं रहता है इनके प्रदर्शन में, और ये जो है एक मुकाबला गैप करके जो है दूसरे मुकाबले में अच्छी बल्लेबाजी करके देते हैं टीम को। तो ये जो है श्रीलंका के बेहतरीन विकेट कीपर बल्लेबाज हैं जो कि इस मुकाबले में खेलते नजर आने वाले हैं। चलिए अब जान लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण गेंदबाज जो कि इस मुकाबले के अंदर खेलते नजर आने वाले हैं उनके बारे में। तो बेहतरीन गेंदबाज हैं उनके बारे में जान लेते हैं। तो बेहतरीन गेंदबाजी में अर्शदीप सिंह, इनका रिसेंट फॉर्म देखिए, 9 मुकाबले 16 विकेट, 9 की इकोनॉमी, 11 का स्ट्राइक रेट रहा है। तो यहाँ पर ये बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाले हैं भारतीय टीम की तरफ से, और ये जो है इस मुकाबले में ट्रम्प प्लेयर हो सकते हैं। तो जो है इनको एक अलग रोल दिया गया है। ये शुरुआती के दो ओवर गेंदबाजी करते नजर आएंगे, वहीं डेथ ओवर्स की गेंदबाजी में दो ओवर गेंदबाजी करते नजर आने वाले हैं। वानिंदु हसरंगा, ये सबसे खतरनाक गेंदबाजी आक्रमण श्रीलंका की टीम में दस मुकाबले इक्कीस विकेट, आप जैसे देख पा रहे हैं पिछले दस मुकाबलों में इक्कीस विकेट, इकोनॉमी देखिए छः की, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण रहता है। बहुत ही कम गेंदबाजों की इकोनॉमी छः की रहती है, तो इसलिए यह बहुत ही महत्वपूर्ण रहते हैं। अब देखते हैं कप्तान हार्दिक पांड्या, आठ मुकाबले आठ विकेट, इकोनॉमी आठ के, रन थोड़ा खर्च खर्चीले हैं, लेकिन इन्होंने विकेट निकाल कर दिए हैं महत्वपूर्ण टाइम में, जिसकी वजह से यह बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाते हैं गेंदबाजी में भी। महेश तीक्षणा दस मुकाबले बारह विकेट, छः की इकोनॉमी और उन्नीस का स्ट्राइक रेट। तो यह शुरुआती के दो से तीन ओवर ये गेंदबाजी करते नजर आते हैं, इस वजह से इनको इकोनॉमी काफ़ी अच्छी रहती है, जिसकी वजह से बल्लेबाज इनको शुरुआत में रोक कर बल्लेबाजी करते हैं और अगर संभल कर नहीं खेलते हैं तो अधिक विकेट ये निकाल कर भी ले जाते हैं, इसकी वजह से इनकी इकोनॉमी बहुत ही बेहतरीन रहती है। चलिए अब हम जान लेते हैं हमारे कैप्टन और वाइस कैप्टन क्या रहते हैं, कॉमन कैप्टन और वाइस कैप्टन क्या-क्या होने वाले हैं इस मुकाबले के अंदर। कॉमन कैप्टन और वाइस कैप्टन सूर्य कुमार यादव और वानिंदु हसरंगा को आप जीएल में कैप्टन या वाइस कैप्टन बना सकते हैं। वहीं differential pick for captain and vice captain के बारे में जान लेते हैं तो ईशान किशन इस मुकाबले में बड़ी पारी खेल सकते हैं, उनको आप जीएल में कैप्टन या वाइस कैप्टन जरूर से जरूर ट्राई करिएगा। कुशाल मेंडिस स्पेशल हो सकता है यह मुकाबला, क्योंकि ये बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं, तो आप इनको जीएल में कैप्टन या वाइस कैप्टन जरूर से जरूर ट्राई करिएगा। अगर शुभमन गिल खेलते हैं तो आप इनको जीएल में वाइस कैप्टन या कैप्टन बना सकते हैं, क्योंकि अगर ये शुरुआती में अच्छी लय पकड़ लेते हैं तो ये बहुत ही बड़ी बल्लेबाजी पारी खेल सकते हैं। पथुम निशंका स्पेशल हो सकता है ये मुकाबला। सूर्य कुमार यादव इस मुकाबले में बहुत ही बड़ा स्कोर कर सकते हैं, इनका फॉर्म जो रहता है वो क्लास प्लेयर है ये, और ये जो है सबसे अधिक रन पीछे बनाते हैं, मतलब कि जहां कोई भी खिलाड़ी नहीं लग पाता है वहां पर ये सबसे अधिक रन बनाते हैं। इनका जो है सिक्सटी परसेंट रन जो है पूरे करियर में ये पीछे की ओर बनाते नजर आते हैं, विकेट कीपर के पीछे, तो ये महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। उमरान मलिक आपको पेस गेंदबाजी आक्रमण में देखने को मिलेंगे और तीक्षणा इस मुकाबले में जीएल पिक आपके हो सकते हैं, तो आप इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन जीएल में जरूर से जरूर ट्राई करिएगा। हार्दिक पांड्या और दसुन सनाका ये दो से तीन ओवर गेंदबाजी भी कर सकते हैं और ये जो है ऊपर प्रमोट होकर के बल्लेबाजी भी कर सकते हैं, क्योंकि दोनों कप्तान हैं तो ये ऊपर बल्लेबाजी भी करने आ सकते हैं। इनको आप जीएल में कैप्टन या वाइस कैप्टन जरूर से जरूर ट्राई करिएगा। चलिए जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए, जिससे उनको बराबर नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए अब हम आपको एक बेहतरीन Dream 11 टीम बनाकर बताते हैं कि किस प्रकार से आप जीएल में टीम बनाएंगे और किस प्रकार आप मेगा कंटेस्ट विनर बन सकते हैं। विकेट कीपिंग सेक्शन से जो है कुशाल मेंडिस को आप अपनी टीम में रख लीजिए और ईशान किशन को आप अपनी टीम में रख सकते हैं। सूर्य कुमार यादव हमारे जीएल पिक हो सकते हैं, उनको आप जीएल में कैप्टन या वाइस कैप्टन जरूर जरूर से जरूर ट्राई करिएगा। ऋतुराज गायकवाड़, पथुम निशंका, धनंजय डिसिल्वा, वानिंदु हसरंगा, हार्दिक पांड्या, अर्शदीप सिंह, महेश तीक्षणा और उमरान मलिक हमारी टीम में रहने वाले हैं और मैं इसी टीम के साथ जाने वाला हूं और एक बेहतरीन जीएल टीम मैं बनाकर मेगा कंटेस्ट विनर आपको बना सकता हूं। तो आप इस टीम के आप साथ जा सकते हैं और जीएल में फर्स्ट रैंक ला सकते हैं।